C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। सफ़ा नंबर एक सौ पैंसठ। Sabaq बाईस। हमारी तहज़ीब। हमारा मुल्क हिंदुस्तान बड़ा मुल्क है। यहाँ जो लोग रहते हैं, उनके मज़हब, ज़बानें, रंग रूप, लिबास, खाना पीना और रस्म रिवाज अगरचे सब एक दूसरे से अलग हैं, मगर सब मिलजुल कर रहते हैं। ये एक ऐसे चमन की तरह है जिसमें रंग बिरंगे फूल अपनी बहार दिखा रहे हों। आप जानते ही हैं कि ऐसा चमन कितना खूबसूरत नज़र आता है। हिंदुस्तान भी ऐसा ही खूबसूरत चमन है। इसकी रंग बिरंगी तहज़ीब सारी दुनिया में मशहूर है। हिंदुस्तान के रहने वालों में मेल जोल और प्यार मोहब्बत का जज्बा पैदा करने की सबसे ज़्यादा कोशिश सूफ़ी संतों ने की है। सूफियों की खानकाहें और संतों की कुटियाँ इंसान दोस्ती और भाईचारे के बड़े मरकज़ रही हैं। आज भी अजमेर शरीफ में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, पंजाब में बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह और दिल्ली में हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की दरगाहें हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद और मिलाप का नज़ारा पेश करती हैं। इसी तरह संत कबीर दास और गुरु नानक की तालीमात से भी हिंदुस्तान की मिली जुली तहज़ीब परवान चढ़ी। सफ़ा नंबर एक सौ छियासठ। हमारे मुल्क में हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई आपस में भाई भाई की तरह रहते हैं। यहाँ के त्यौहार होली, दिवाली, ईद, बैसाखी और क्रिसमस सब लोग मिलकर मनाते हैं और एक दूसरे की खुशियों में शरीक होते हैं। हमारी उर्दू ज़बान हिंदुस्तान की मिली जुली तहज़ीब की अच्छी मिसाल है। उर्दू हिंदुस्तान में पैदा हुई। उसे बोलने, पढ़ने और समझने वाले हर मज़हब के लोग हैं। इन सभी ने मिलकर इसके अदब को मालामाल किया है। हिंदुस्तान के दूर दराज इलाकों का सफ़र कीजिए तो ऐसा लगता है कि इस एक मुल्क में कई मुल्क आबाद हैं। इसके पहाड़, नदियाँ, खेत, मैदान और रेगिस्तान इसमें रहने वालों के रंग रूप, रहन सहन, बोली ठोली और तौर तरीक़े हमें एक साथ कई मुल्कों की सैर करा देते हैं। कसरत में वहदत या अनेकता में एकता इसी को कहते हैं। हमारी मिली जुली तहज़ीब का ये पहलू बहुत रोशन और ख़ूबसूरत है। हमें हर कीमत पर अपनी तहज़ीब के इस रंग की हिफाजत करनी है।
सफ़ा नंबर एक सौ सड़सठ, मश्क, लफ्ज़ और मानी।
जज्बा,
जोश, एहसास।
इत्तिहाद,
मेलजोल, एकता।
खानकाह,
दरवेशों के रहने की जगह, इबादत और तालीम की जगह।
परवान चढ़ना,
फ़रोग़ पाना, तरक्की करना।
कसरत,
ज़्यादा होना, बहुतात।
वहदत,
एक होना।
अनेकता।
अलग अलग होना, बेमेल। गौर कीजिए।
हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अलग अलग मज़ाहिब के मानने वाले और मुख्तलिफ़ ज़बानें बोलने वाले लोग रहते हैं। लोगों के रस्म रिवाज, त्यौहार, लिबास और रहन सहन अलग अलग हैं। फिर भी आपस में मिलजुल कर रहते हैं। इसी को कसरत में वहदत और अनेकता में एकता कहते हैं। हमारे मुल्क की मिली जुली तहजीब को परवान चढ़ाने में सूफी संतों का बड़ा अहम किरदार है।
सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, हिंदुस्तान को खूबसूरत चमन क्यों कहा गया है? दो, मुल्क की तहजीब को परवान चढ़ाने वाले सूफी संतों के नाम बताइए। तीन, उर्दू ज़बान किस चीज़ की अच्छी मिसाल है?
सफ़ा नंबर एक सौ अड़सठ।
चार, उर्दू ज़बान कहाँ पैदा हुई? पाँच, अनेकता में एकता का क्या मतलब है? छह, मुल्क में मनाए जाने वाले चंद त्योहारों के नाम लिखिए।
खाली जगहों को पुर कीजिए।
एक, हमारे मुल्क में हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई आपस में खाली जगह की तरह रहते हैं।
दो, हमारी उर्दू ज़बान हिंदुस्तान की मिली जुली तहज़ीब की अच्छी खाली जगह है।
तीन, उर्दू खाली जगह में पैदा हुई।
चार, हमें हर कीमत पर अपनी तहज़ीब के इस रंग की खाली जगह करनी चाहिए।
पाँच, हमारा हिंदुस्तान एक बड़ा खाली जगह है।
इन लफ्ज़ों से जुमले बनाइए।
मज़हब, चमन, त्यौहार, तहजीब, रोशन।
आप इस्म, फ़ेल और सिफत की तारीफ़ पढ़ चुके हैं। इस Sabaq से सही खानों के मुताबिक अल्फाज तलाश करके लिखिए। यहाँ तीन खाने दिए गए हैं, एक खाना इस्म, एक खाना फ़ेल और एक खाना सिफत के लिए है। सफ़ा नंबर एक सौ उनहत्तर। यहाँ एक तरफ़ कुछ तस्वीरें दी गई हैं और दूसरी तरफ़ उनके नाम दिए गए हैं। तस्वीरों को सही नाम से मिलाइए।
एक मस्जिद, दो मंदिर, तीन गिरजाघर, चार गुरु नानक, पाँच कबीरदास।
तालीमात तालीम की जमा है। इसी तरह अलिफ और ते लगाकर यहाँ दिए हुए लफ्ज़ों से जमा बनाइए।
वाहिद अल्फाज हैं जज्बा, हज़रत, इंतज़ाम, एहसान, मकान, इन लफ्ज़ों की जमा बनाइए।
सफ़ा नंबर 170। यहाँ एक कॉलम अलिफ और दूसरा कॉलम बे दिया हुआ है। अलिफ और बे के सही जोड़ मिलाकर जुमले मुकम्मल कीजिए।
अलिफ, रस्मो रिवाज अगरचे सब एक दूसरे।
बे और क्रिसमस सब लोग मिलकर मनाते हैं।
अलिफ, सूफियों की खानकाहें और संतों की कुटियाँ।
बे मिली जुली तहजीब की अच्छी मिसाल है।
अलिफ, यहाँ के त्यौहार होली, दिवाली, ईद, बैसाखी।
बे बहुत रोशन और खूबसूरत है।
अलिफ, हमारी उर्दू ज़बान हिंदुस्तान की।
बे इंसान दोस्ती और भाईचारे के बड़े मरकज़ रही हैं।
अलिफ, हमारी मिली जुली तहज़ीब का ये पहलू।
बे से अलग हैं मगर सब मिलजुल कर रहते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ कॉलम अलिफ में से जुमला रस्म रिवाज अगरचे सब एक दूसरे को कॉलम बे के जुमला से अलग हैं मगर सब मिलजुल कर रहते हैं से जोड़ा गया है। इसी तरह बाकी के जुमले जोड़िए। इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
दोस्ती, बहार, खुशी, खूबसूरत, एकता, रोशन, आबाद, ज़्यादा।
इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ। अभी आप सुन रहे थे चौथी जमात की उर्दू की समई दरसी किताब इब्तिदाई उर्दू। समई रिकॉर्डिस्ट बटीलैंग लिंगडो, समई फनकार परवेज़ गौहर और शिमाइला परवेज़। एडिटिंग हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.